नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल King pharmacy में। मैं सुरेश kumawat pharmacist आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। मैं आज आपके लिए treatment of mouth ulcer यानी कि mouth ulcer में यूज होने वाली कौन-कौन सी टेबलेट कैप्सूल होते हैं जो आपके लिए mouth ulcer को रिलीफ देने में काम करते हैं। इससे पहले वीडियो में हमने जाना था यानी कि mouth ulcer यानी कि मुंह में छाले कैसे होते हैं, क्या लक्षण है, क्या कारण है और घरेलू उपचार क्या थे। आज हम इस वीडियो में एलोपैथिक Treatment आपके लिए लेकर आए हैं। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें और ध्यान से देखें। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो एंड बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आने वाली इसी तरह की मेडिकल रिलेटेड वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। अब बिना देरी किए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब बात करते हैं पहली एजिथ्राल ढाई सौ एम जी। एजिथ्राल ढाई सौ एम जी में यानी कि सामान्यतः एंटी बैक्टीरियल टेबलेट होती है, यानी कि इसका इस्तेमाल बैक्टीरियल इन्फेक्शन को रोकने में किया जाता है। कभी-कभी, कभी-कभार क्या होता है अपने मुंह में छाले यानी कि किसी इन्फेक्शन के कारण होते हैं। इसको रोकने के लिए आप अपन एजिथ्राल ढाई सौ एम जी टेबलेट दी जाती है। साल्ट की बात करें तो इसमें साल्ट होता है यानी कि एजिथ्राल ढाई यानी azithromycin ढाई सौ एम जी इसमें यूज किया जाता है। यूज की बात करें, यूज इसमें मुंह के छाले में तो यूज होता ही है, बट इसमें बैक्टीरियल संक्रमण के लिए और टो-, टॉन्सिल का संक्रमण हो जाता है उसके लिए भी अपन यूज कर सकते हैं। टॉन्सिल यानी कि अपने मुंह में जो एक यू आकार की नलिका, ये यू, यू आकार का कुछ निकला हुआ होता है उसे टॉन्सिल कहते हैं। इसमें इन्फेक्शन के लिए भी अपन यूज में ले सकते हैं। डोज की बात करें तो इसके वन टेबलेट क्यूडी यानी कि वन टेबलेट यानी कि एक दिन में एक टेबलेट आपको लेना चाहिए खाने खाने के बाद। सेकेंड टेबलेट की बात करते हैं जो इम्पोर्टेंट है यानी कि मुंह के छाले यानी कि mouth ulcer के लिए, वह है बिकासुल कैप्सूल। बिकासुल कैप्सूल में क्या होता है, ये विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की कमी की वजह से अपने मुंह में छाले वगैरह हो जाते हैं, तो इसलिए बिकासुल कैप्सूल में तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और विटामिन सी पाए जाते हैं, इसलिए अपने मुंह में छालों वगैरह के लिए रिलीफ का काम करता है। कंपोजिशन की बात करें तो इसमें vitamin B complex and vitamin C पाया जाता है एंड कैल्शियम पेंटोथेनेट भी इसमें होता है। यूज की बात करें तो मुंह में छाले के लिए यूज तो होता ही है, पोषण की कमी वगैरह में भी अपन यूज कर सकते हैं और विटामिन की कमी है अपने बॉडी में तो अपन बिकासुल कैप्सूल का यूज कर सकते हैं, बहुत ही रिलीफुल होता है। डोज की बात करें तो वन कैप्सूल बीडी यानी कि एक टेबलेट, एक कैप्सूल सुबह और एक कैप्सूल शाम को खाने के बाद में लिया जाता है। अब थर्ड टेबलेट की बात करें यानी कि कैप्सूल है यानी कि ओमेज कैप्सूल। ओमेज कैप्सूल आप नाम से समझ गए होंगे यानी कि ओमेज यानी कि omeprazole कैप्सूल होता है। ये आप सामान्यतः जान चुके होंगे omeprazole कैप्सूल पेट के अल्सर के लिए, मुँह के अल्सर के लिए और एसिडिटी के लिए यूज में किया जाता है। कभी कभी क्या होता है अपने यानी कि स्टेरॉइड टैबलेट, बहुत सारे कैप्सूल वगैरह देने से पेट में एसिडिटी वगैरह हो जाती है और टॉन्सिल वगैरह होने का चांसेस ज़्यादा होता है। इसी कारण अपने को omeprazole यानी कि पेप्टिक अल्सर उसका कैप्सूल देना होता है, यानी कि पीपीआई यानी कि प्रोटॉन पंप इनहिबिटर का कैप्सूल देना होता है, जो ओमेज कैप्सूल होता है। कंपोजिशन की बात करें तो इसमें omeprazole पाया जाता है और यूजेस की बात करें तो मैंने आपको पहले बताया था यह पेट के अल्सर, मुँह के अल्सर और एसिडिटी के लिए यूज में होता है, यानी कि अपने पेट में एसिडिटी वगैरह हो तो उसको रिलीफ देने का काम करता है। डोज की बात करें तो वन टैबलेट यानी कि वन कैप्सूल क्यूडी यानी कि एक कैप्सूल एक डेली। इसे खाने खाने के पहले तो ले सकते हैं, लेकिन खाने खाने के बाद इसे वन और वार्ड में आप ले सकते हैं। यानी कि अब जेल की बात करें, यानी अपने मुँह में छाले वगैरह है बहुत ज़्यादा हो चुके हैं तो आप orasore जेल ले सकते हैं। orasore जेल में क्या होता है, ये एक तो एंटी एनाल्जेसिक होता है, यानी कि अपने पेन वगैरह हो रहा है तो उसमें भी रिलीफ करता है, एंटीसेप्टिक होता है, एंटी इंफ्लामेटरी होता है। एंटीसेप्टिक जो आपको घाव वगैरह बनने में काम आता है, एंटी इंफ्लामेटरी यानी कि सूजन वगैरह जनरल होती है उसमें रिलीफ किया जाता है और इसका इस्तेमाल मुँह के छाले में ज़्यादा किया जाता है। कंपोजिशन की बात करें तो कोलिन सैलिसाइलेट होता है और लिडोकेन होता है, जो अपने मुँह में जनल वगैरह और सूजन को कम करते हैं। यूज की बात करें तो मुँह में छाले के लिए यूज में लिया जाता है। डोज, इसमें डोज सबसे इम्पोर्टेंट होती है, मैं आपको डोज बता देता हूँ। यानी कि इस जेल को वहाँ यूज करें जहाँ छाले वगैरह है, वहाँ पर उपयुक्त मात्रा में यूज करें और लगाने के बाद कुछ समय यानी कुछ सेकंड के बाद अपने लार निकलने लगती है, उस लार को मुँह में दो चार मिनट तक मुँह में रखें और फिर बाद में थूक दे। यही प्रोसेस दिन में चार बार करना चाहिए, जिससे आपको मुँह में छाले के लिए बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। अब पांचवी टेबलेट की बात करते हैं, betensol. betensol tablet यानी कि कुछ मात्रा में यूज करनी है, यानी कि zero point five M G tablet के यूज के लिए यूज करती है। वैसे betensol tablet देने की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन कभी कभार क्या होता है मुँह में छाले वगैरह होने से अपने शरीर में खुजली वगैरह सूजन वगैरह हो जाती है, यानी कि मुँह वगैरह में सूजन वगैरह आ जाती है, तो इसके लिए अपन betensol tablet का यूज करते हैं। ये एक प्रकार की यानी कि स्टेरॉइड टैबलेट होती है, जो यानी कि सूजन, खुजली, लालिमा, गर्मी और त्वचा की कुछ समस्याओं को इलाज के लिए यूज में किया जाता है। कंपोजिशन की बात करें तो बेटामेथासोन पाया जाता है, जो एंटी जो स्टेरॉइड होता है, और सोडियम फॉस्फेट इसमें पाया जाता है। यूज की बात करें तो एलर्जी में यूज होता है, खुजली में यूज होता है और मुंह में छाले की टाइम यानी कि तब अपने को रिलीफ करता है, तो उस टाइम पर अपने खुजली वगैरह चलती रहती है, तो ये टैबलेट उस समय आप ले सकते हैं। डोज की बात करें तो वन टैबलेट क्यू डी यानी कि एक टैबलेट पर डे।
वो भी खाना खाने के बाद, पहले नहीं। पहले तो आप खाओगे तो इसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं और इसे डायबिटीज़, बीपी वाले पेशेंट कम यूज में ले। आई होप आज का वीडियो आपको समझ में आया होगा। हमारे वीडियो मेडिकल नॉलेज और आपकी नॉलेज के लिए बनाए जाते हैं, तो आप कृपया सेल्फ Treatment ना करें, डॉक्टर से ज़रूर संपर्क लें। आई होप आपको आज का वीडियो समझ में आया होगा। आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।